सपन्याह बहुशवक्ता की पुस्तक अध्याय तीन हाई बलवा करने वाली और अशुद्ध और अंधेर से भरी हुई नगरी पर, उसने मेरी नहीं सुनी, उसने ताड़ना से भी नहीं मारा, उसने यहोवा पर भरोसा नहीं रखा, वह अपने परमेश्वर के समीप नहीं आई, इसके हाकिम गरजने वाले सिह ठेरे, इसके न्याई सांच को अहेर करने वाले हुंडार है, जो बिहान के लिए कुछ नहीं छोड़ते, इसके भविशवक्ता, फुहर, बकने वाले और जवस्ता के खीच खाज की है, यहोवा जो उसके बीच में है, वह धर्मी है, वह कुटिलता न करेगा, वह अपना न्याय प्रतिभोर प्रगट करता है, चूकता नहीं, परंतु कुटिल जन को लज्जा आती नहीं, मैं अन्यजातियों को नाश करता हूँ, यहां तक कि उनक कोने वाले गुम्मट उजड गए, मैंने उनकी सडकों को सुनी किया, यहां तक कि कोई उन पर नहीं चलता, उनके नगर यहां तक नाश हुए, कि उनमें कोई मनुष्य बरन कोई भी प्रानी नहीं रहा, मैंने कहा, अब तो तू मेरा भह मानेगी, और मेरी ताड़ना अंग कार करेगी, जिससे उसका धाम, उस सब के अनुसार जो मैंने ठहराया था, नाश नहो, परंतु वे सब प्रकार के बुरे-बुरे काम यतन से करने लगे, इस कारण यहवा की यहवानी है, कि जब तक मैं नाश करने को नव उठू, तब तक तू मेरी बाठ जो होते रहो, मैं यह ठाना है, कि जाती-जाती के और राज-राज के लोगों को मैं इकटा करूंगा, कि उन पर अपने क्रूत की आग पूरी रीती से भढ़काओं, क्योंकि सारी पूत्वी मेरी जलन की आग से भस्म हो जाएगी, और उस समय मैं देश-देश के लोगों से एक नई और शुद भाशा बुलवाओंगा, कि वे सब कि सब यहवा से प्रात्न करे, और एक मन से कंधे से कंधा मिलाये हुए, उसकी सेवा करे, मेरी तित्तर-भित्तर क्योही प्रजा, मुझसे बिंती करती हुई, मेरी भेट पनकर आएगी, उस दिन क्या तू अपने सब बड़े से बड़े क फुले हुए घमंडियों को दूर करूंगा, और तू मेरे पवितर परवत पर फिर कभी अभिमान न करेगी, और मैं तेरे बीच में दीन और कंगा लोगों का एक दल बचा रखूंगा, और वे यहवा के नाम की शरन लेंगे, इस्रायल के बच्चे हुए लोग न तो कुट बिलता करेंगे और न जूट बोलेंगे, और न उनके मुह से छल की बाते निकलेगी, वे चरेंगे और विश्राम करेंगे, और कोई उनको डराने वाला न होगा, हे सियोन उचे स्वर सेगा, हे इस्रायल जय जय कार कर, हे एरुशलेम अपने संपुर्ण मन से आनंद कर, और प्रसन न हो, यहवा ने तेरा दंड दूर किया, तेरा शत्रु भी दूर किया है, इस्रायल का राजा यहवा तेरे बीच में है, इसलिए फिर विपत्ती न भोगेगी, उस समय येरुशलेम से यह कहा जाएगा, कि मत डर, और सियोन से यह, कि तेरे हाथ ढिले न पढ़ने प तेरे कारण आनंद में मगन होगा, वह अपने प्रेम के मारे चुपका रहेगा, फिर उचे स्वर से गाता हुआ तेरे कारण मगन होगा, जो लोग नियत परवों में सम्मिलित न होने के कारण खेदित रहते हैं, उनको मैं इकटा करूँगा, क्योंकि वे तेरे तो हैं, और उसकी नामधराई उनको बोज जान पड़ती है, उस समय मैं उन सभों से जो तुझे दुख देते हैं, उचित बरताव करूँगा, और लंगडों को चंगा करूँगा, और बर्बस निकाले हों को इकटा करूँगा, और जिनकी लज्जा की चर्चा सारी पृत्वी पर फैल उसी समय मैं तुझे तुम्हें लियाओंगा, और उसी समय मैं तुम्हें इकटा करूँगा, और जब मैं तुम्हारे सामने तुम्हारे बंधों को लवटा लाओंगा, तब पृत्वी की सारी जातियों के बीच में तुम्हारी किर्थी और प्रशन सा फैला दूँगा, और यह वाका यही वच्छन है